कभी तिहाड़ जेल में कत्ल, कभी पंजाब की गोइंदवाल जेल में खूनी गैंगवार, कभी धारदार हथियार से हत्या तो कभी लड़ाई झगड़े। उत्तर भारत की जेलों में गैंगस्टर ने आतंक फैलाया हुआ है। गोल्डी बरार के गैंग और दूसरे गैंगस्टर के बीच आए दिन खूनी वारदातें हो रही हैं। पुलिस इन्हें रोकने में नाकाम नजर आ रही है और इसलिए अब NIA ने गैंगस्टर के लिए नए और सख्त प्लान तैयार करने का सोच लिया है। ये प्लान है गैंगस्टर को काला पानी की सजा देने का। जी हां, अब गैंगस्टर्स को काला पानी की सजा देने का नया प्लान तैयार किया जा रहा है। Lawrence Bishnoi और उसके गैंगस्टर उत्तर भारत की अलग-अलग जेलों में बंद हैं। ये जेल में बैठकर ही अपना crime सिंडिकेट चला रहे हैं। जेल के अंदर बैठे-बैठे ही ये किसी की भी हत्या की स्क्रिप्ट लिख देते हैं। सिद्धू मूसेवाला केस में यही हुआ था। Lawrence Bishnoi जेल के अंदर बंद था, लेकिन जेल में बैठे-बैठे ही उसने रच दी थी सिंगर की हत्या की साजिश। खुद इसके गैंगस्टर गोल्डी बरार ने सिद्धू मूसेवाला की हत्या को बिश्नोई गैंग का काम बताया था। यानी यहाँ की जेलों में इनके पास सारी सुविधाएं मौजूद हैं। इसके बाद भी दिल्ली की तिहाड़ जेल में Lawrence Bishnoi गैंग और बम्बिहा गैंग के गैंगस्टर के बीच दो बार खूनी गैंगवॉर हो चुकी है। इस गैंगवॉर में जेल के अंदर ही दो गैंगस्टर प्रिंस तेवतिया और टिल्लू ताजपुरिया मारे जा चुके हैं। हाई सिक्योरिटी जेल में होने के बावजूद ये कत्ल हो गए और पुलिस कुछ भी नहीं कर पाई। इसके पहले पंजाब के तरनतारन जेल की गोइंदवाल साहिब जेल में भी दो गैंगस्टर की हत्या कर दी गई है। बाद में इस हत्या का भी एक वीडियो सामने आया था जिसमें वो कह रहा था कि Lawrence Bishnoi और गोल्डी बरार के कहने पर ही उसने ये हत्या की है। एक के बाद एक इस तरह के मामले पिछले कुछ महीनों से सामने आ रहे हैं, जिसने पुलिस और प्रशासन की नींद उड़ा दी है। इन्हीं सब वारदातों को देखते हुए NIA उन गैंगस्टर को अंडमान भेजने की सिफारिश कर रही है जो जेल में बैठकर अपनी गैंग को चलाते हैं, खासकर वो कैदी या गैंगस्टर जो दिल्ली और पंजाब और हरियाणा की जेल में बंद हैं। NIA ने गृह मंत्रालय को नॉर्थ इंडिया के जेल में बंद कैदियों को लेकर खत लिखा है। इसमें सिफारिश की गई है कि 10 से 12 गैंगस्टर को अंडमान निकोबार जेल में शिफ्ट किया जाना चाहिए। इसके अलावा कुछ गैंगस्टर को नॉर्थ ईस्ट के जेल में भी भेजने को लेकर खत में जिक्र है। NIA ने इस खत में लिखा कि कैसे जेल में बैठकर ये गैंगस्टर बाकी लोगों को भी गैंग में शामिल होने के लिए बहला रहे हैं और बहका रहे हैं। जाहिर सी बात है, इसमें सबसे ऊपर नाम आता है Lawrence Bishnoi गैंग का।
इसके अलावा जग्गू भगवानपुरिया और बम्बिहा गैंग के गैंगस्टर्स को भी वहां भेजने के लिए सिफारिश की गई है। इसके अलावा दिल्ली की ज़्यादातर जेलों में क्षमता से ज़्यादा कैदी भी मौजूद हैं, जो अक्सर पुलिस के लिए मुसीबत का सबब बनता है और इस तरह की घटनाएं होती हैं। अगर गृह मंत्रालय इस बात पर राजी हो जाता है तो जल्द ही कई बड़े गैंगस्टर को अंडमान निकोबार की सेल्युलर जेल में भेजा जा सकता है। सेल्युलर जेल को कालापानी भी कहा जाता है। यह अंडमान निकोबार द्वीप की राजधानी पोर्ट ब्लेयर में बनी हुई। आज़ादी की लड़ाई के वक्त यहाँ भारतीय स्वतंत्रता सेनानियों को कैद किया जाता था। उन्हें इस जेल में बुरी तरह से टॉर्चर किया जाता था। ये माना जाता था कि एक बार जो इस जेल में आ गया उसका बाकी जीवन यहाँ की मुश्किलें काटते हुए ही गुजर जाता था और वो कभी बाहर की दुनिया नहीं देख पाता था। बिल्कुल अब इसी तरीके की सज़ा गैंगस्टर्स को भी दी जाएगी और खास करके इस लिस्ट में सबसे पहला नाम Lawrence Bishnoi गैंग का है, जिन्होंने जेल के अंदर रहते हुए कई सारे बड़े साजिश को अंजाम दिया है, जिसमें सबसे बड़ा नाम आता है सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड का। उसके बाद अन्य कई सारी ऐसी साजिशें हुई हैं जिसको अंजाम दिया है जेल के अंदर रहते हुए। इस वजह से NIA ने ये फैसला लिया है और ये खत गृह मंत्रालय में भेजा है कि ऐसे गैंगस्टर्स को कालापानी की सजा दी जाए और उन्हें अंडमान निकोबार जेल में शिफ्ट कराया जाए।